Friends, welcome to our YouTube channel geometry school dot in. एक बार फिर आप सबका स्वागत है मेरे साथ। सो स्टूडेंट, आज हो गया है आपका यूपी सैनिक का एग्जामिनेशन और geometry school आपके लिए लेके आया है यहाँ पर पेपर का सॉल्यूशन सबसे पहले और सबसे ऑथेंटिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की आंसर की, जो मैं आपको यहाँ पर जीके पेपर का सॉल्यूशन कंप्लीट कराने वाली हूँ, वो भी क्लास 6 के लिए। इस बार यूपी सैनिक में 6 क्लास के लिए भी एग्जाम कंडक्ट हुआ था। तो जल्दी से अपना पेपर निकाल लीजिए, पेन निकाल लीजिए और मेरे साथ अपने पेपर का एनालिसिस करते हुए चलिए। स्टूडेंट, अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं फॉर द यूपी सैनिक एग्जामिनेशन या आपके यंगर ब्रदर सिस्टर या कोई रिलेटिव में तैयारी करना चाहता है तो आप हमारा हॉस्टल बैच ज्वाइन कर सकते हैं, geometry school का Nishchay batch. This is the one stop solution for any of the competitive exam. Hostel के फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको daily 8 A M to 5 P M classes मिलती है। After every class there will be a mini mock and every Thursday and Sunday there will be a महामॉक। यहाँ पर आप मंथली फीस भी सबमिट कर सकते हैं। कोई भी एग्जाम हो स्कूल लेवल पर, R I M C, R M S, Sainik, Navodaya, सबकी तैयारी हम यहाँ पर कराते हैं, इवन विद्या ज्ञान। अगर आप कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं आने से पहले तो इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं और एक बार हॉस्टल को जरूर विजिट करें, देखें कि हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी किस तरह से आपको टॉपर बनाती है। तो चलिए स्टूडेंट, ये रहा आपके सामने आज 6 क्लास यूपी सैनिक का एग्जामिनेशन। तो निकाल लीजिए आप भी जल्दी से अपना पेपर और यहाँ पर अपने यहाँ पर मैं कराऊंगी आपको कोड बी का। अगर आपका कोड कोई और भी है तो भी क्वेश्चन का सीरीज बस ऊपर नीचे मिलेगा, आप करेक्ट आंसर चेक कर सकते हैं। तो चलिए, this is the original paper, अपना पेपर निकाल लीजिए और स्टार्ट करते हैं आज की आंसर की। तो चलिए देखते हैं, जीके सेक्शन आया था आपका क्वेश्चन नंबर 51 टू 100। तो देखते हैं what will be the correct answer of the question number 51। क्या है question number 51? Longest river of the world, तो कौन सी है? नील इज द या नाइल आप बोल सकते हैं। तो 51 का option C is the correct answer. Duckworth Lewis Stern method is related to which sport? ये मेथड किस स्पोर्ट में यूज किया जाता है? तो करेक्ट आंसर फॉर 52 is option D, cricket. Which country won the Asia Cup 2022? Asia Cup 2022 किस कंट्री ने जीता है? Option C Sri Lanka. C is the correct answer, Sri Lanka. Which planet has the fastest revolution around the sun? सबसे तेजी से सूर्य का चक्कर लगाने वाला प्लैनेट कौन सा है? Option number B, Mercury. Who is the founder of Facebook? Facebook के फाउंडर कौन है? क्वेश्चन नंबर 55 का आंसर है option number B, Mark Zuckerberg. How many spokes are there on the wheel of Indian national flag? हमारे तिरंगा में यहाँ पर कितने स्पोक्स हैं बीच में? 24, जो 24 आवर्स को शो करते हैं, तो option number B. How many times did India hosted Olympic? कितने टाइम इंडिया ने होस्ट किया है? बच्चों ये क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है, आरएमएस में भी आया हुआ है, बिल्कुल एज इट इज रिपीट किया हुआ है, तो एक बार भी नहीं। D is the correct answer. Animal who can live longest without water, वो जानवर जो पानी के बिना सबसे लंबे समय तक जीवित रह सकता है वो क्या है यहाँ पर?
Correct answer kangaroo rat, life span बिता सकते हैं पूरी बिना पानी के, तो ऑप्शन बी हो गया 58 के लिए करेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 59, state which has the largest flood prone area, सबसे ज्यादा बाढ़ जहां पर आती है, तो D West Bengal, D is the correct answer. The normal temperature of the human body, human body का फ़ारेनहाइट में नॉर्मल टेम्परेचर क्या है? Option number D 98.6 degree Fahrenheit, D is the correct answer. National dolphin day कब मनाया जाता है? Fifth October, option D is the correct answer. Who is the cabinet minister for commerce and industry, क्या कॉमर्स और इंडस्ट्री के कैबिनेट मिनिस्टर यहाँ पर कौन है? क्वेश्चन नंबर 62 का option number B Piyush Goyal. Who is the governor of Gujarat, governor कौन है अब गुजरात के recent? Acharya Devvrat, A is the correct answer. Question number 64, who is the governor of Uttar Pradesh, कौन बनी है गवर्नर जो उत्तर प्रदेश की? Anandiben Patel, B is the correct answer. What is the popular name of Bal Gangadhar Tilak, Bal Gangadhar Tilak को किस नेम से भी जाना जाता है? लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। तो 65 का करेक्ट आंसर है सी। तो चलिए आगे देखते हैं। Question number 66, Aurobindo Ghosh published which newspaper या जर्नल? अरबिंदो घोष ने कौन सा न्यूज़पेपर, इनके बहुत सारे न्यूज़पेपर इन्होंने बहुत ज्यादा पब्लिश यहाँ पर क्या किया, जर्नल पब्लिश किए, तो उनमें से इनका न्यूज़पेपर कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर 66 का correct option C Vande Mataram. Next question, Birju Maharaj is associated with which dance, किस डांस फॉर्म से बिरजू महाराज यहाँ पर एसोसिएटेड हैं? तो क्वेश्चन नंबर 67 का correct answer Kathak, option number D. Where is science city located, science city किसे कहा जाता है? कोलकाता। 68 का option C Kolkata. Which planet is known as the Lal planet या रेड प्लैनेट, जिसको लाल ग्रह भी कहा जाता है? Mars is the correct answer, B is the correct answer. Question number 70, who is the leading producer of gold, gold का सबसे लीडिंग प्रोड्यूसर अभी कौन रहा है? तो ऑप्शन नंबर ए चाइना। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A China. Chaudhary Charan Singh airport कहां पर है? क्वेश्चन नंबर 71 का option number D Lucknow. Gir forest is located, बार बार पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट भी है, Gir forest is in Gujarat, option C is the correct answer for question number 72। Question number 73, capital of Bhutan is, Bhutan की कैपिटल क्या है? Question number 73 Thimphu, B is the correct option. Question number 74, which is the largest railway platform, इनमें से हमें बताना है, वैसे तो इनसे बड़े भी है, तो इनमें से हमारा सब 74 का करेक्ट आंसर है option A Gorakhpur is the correct answer. Navy day every year कब मनाया जाता है? तो नेवी डे हम कब मनाते हैं? क्वेश्चन नंबर 75 का ऑप्शन नंबर सी 4 दिसंबर। टीचर्स डे यहाँ पर हमसे वर्ल्ड या नेशनल करके नहीं पूछा है, तो 5 सितंबर को हम टीचर्स डे मनाते हैं।
सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस पर। International yoga day again and again पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, हमने कई बार कराया भी है ये क्वेश्चन लाइव क्लासेस में भी, यूट्यूब वीडियो में भी। तो कब मनाया जाता है हमारा international yoga day? Question number 77 का option number B 21 June is the correct answer. Which of the following bowler has conceded most of the run in over in test? के निम्नलिखित में से किस गेंदबाज ने टेस्ट क्रिकेट इतिहास में एक ओवर में सर्वाधिक रन दिए हैं? Joe Root, D is the correct answer. 28 run का इनका रिकॉर्ड है। Who among the following won the Wimbledon 2022 men single? किसने जीता है? मेन सिंगल में जीता है option number A Novak जोकोविच। और ये बच्चों नितिन सर की करंट अफेयर वीडियो में आपको अगेन एंड अगेन मिलेगा अगर आप यूट्यूब चैनल से इसको देख के गए हैं तो। क्वेश्चन नंबर 79 का option number A is the correct answer. Move on to the question number next. Question number 80, forty fourth chess olympiad कहां पर हुआ है? मल्लापुरम, ममल्लापुरम। यहाँ पर करेक्ट आंसर है इसका C, Mamallapuram, Tamil Nadu. Question number 81, distance of marathon race, marathon की जो लंबाई है वो कितनी है इन किलोमीटर? तो यहाँ पर 81 का करेक्ट आंसर है option number B, 42.19195 kilometre. B is the correct answer. Which of the following is not related to field hockey? इनमें से कौन सा स्ट्रोक या पॉइंट यहाँ पर हॉकी से रिलेटेड नहीं है? तो पेनल्टी कॉर्नर आपका हॉकी में नहीं आता, बुली, फ्री हिट, ऑफसाइड तीनों हॉकी में यूज की जाती हैं। Where is the headquarter of International Olympic Committee? International Olympic Committee का हेडक्वार्टर कहां पर है? Switzerland, option number C. The Indian Parliament consist of, Indian Parliament के तीन पार्ट होते हैं, प्रेसिडेंट, राज्यसभा एंड लोकसभा। तो ऑप्शन सी 84 का option C is the correct answer. Move on to the next question 85, state chief election commissioner is appointed by, कौन करता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट? 85 का option number A governor. Question number 86, tree release करते हैं ऑक्सीजन और एब्जॉर्ब क्या कर लेते हैं? Carbon dioxide for its raw material photosynthesis के लिए। तो option B is correct for question number 86। Move on to the next question. बच्चों उससे पहले अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं विद the geometry school तो आप हमारे लाइव बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं, हॉस्टल बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी आपको यूपी सैनिक के लिए निश्चय बैच बताया था। तो यहाँ पर आप यहाँ पर सैनिक स्कूल के लिए हमारा टॉपर्स प्रो बैच है, साथ ही ये हमारे बच्चों लाइव क्लासेस के बैच है जो आप ऑनलाइन अवेल कर सकते हैं हमारी ऐप के थ्रू, जिनमें हम आपको डेली लाइव क्लासेस प्रोवाइड कराएंगे। राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के लिए हमारा अचीवर बैच है जो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं फर्स्ट ऑफ जनवरी से, और आरआईएमसी का तो बच्चों जून में एग्जाम है तो आरआईएमसी हम स्टार्ट कर चुके हैं just after the third December exam के बाद ही हमने बैच स्टार्ट कर दिया था। तो ये रैंकर्स बैच है आरआईएमसी के लिए जो गोइंग ऑन है। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं फॉर आरआईएमसी, आरएमएस, आपके रिलेटिव या आपके कोई भी भाई बहन, तो आप उन्हें रिकमेंड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से सिर्फ हम सिलेक्शन ही नहीं आपको टॉपर बनाते हैं। तो चलिए ये हमारे लाइव क्लासेस के बैच है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 87, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ है? ऑप्शन नंबर बी न्यूयॉर्क में।
स्कर्वी डिजीज कौन से विटामिन की कमी से होती है बच्चों? अगेन एंड अगेन मैंने अपनी लाइव क्लासेस में यूट्यूब वीडियो में आपको ये कराया है। तो विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। तो 88 का करेक्ट आंसर हो गया option D vitamin C. Which is the hardest natural substance on earth? इनमें से सबसे हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस क्या है अर्थ पर? Diamond. Option A is the correct answer. Who founded the Maurya empire? बच्चों ये आरएमएस में यूपी सैनिक में आया हुआ पहला भी क्वेश्चन है। तो चंद्रगुप्त, किसने वो या मौर्य एम्पायर की नींव रखी थी? चंद्रगुप्त ने। D is the correct answer. Hornbill festival कई बार हमने कराया है लाइव क्लासेस में भी, यूट्यूब वीडियो में भी। कहाँ मनाया जाता है? नागालैंड में। तो C is the correct answer. Which team won IPL season 2022? Question nine, number 92 का करेक्ट ऑप्शन क्या है? गुजरात टाइटन ने ये खिताब जीता है इस बार आईपीएल का। तो option A is the correct answer. Which of the following one dam is not in Uttar Pradesh? इनमें से कौन सा डैम उत्तर प्रदेश में नहीं है? Badua dam. Option number D, Badua dam यहाँ पर उत्तर प्रदेश में नहीं है। चलिए question number next 94, largest planet in size. बच्चों वैसे तो सबसे बड़ा जुपिटर है, लेकिन हमें इनमें से बताना है, तो इनमें से सबसे लार्जेस्ट है अर्थ, पृथ्वी। A is the correct answer. Next देखते हैं सी के नायडू ट्रॉफी कौन से गेम से एसोसिएटेड है? कंट्रीब्यूशन है सी के नायडू का क्रिकेट में, तो ये ट्रॉफी उन्हीं के नेम से क्रिकेट में, तो A option is correct for question number 95। Flying Sikh किसे कहा जाता है? मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है। A is the correct answer. India का national sport hockey, B is the correct answer. Who is the author of Wings of Fire? Wings of Fire के ऑथर कौन है? Doctor missile man APJ Abdul Kalam. A is the correct answer. ये हमने अपनी लाइव क्लासेस में भी आपको कराया है। इफिल टावर कहाँ है? फ्रांस, पेरिस। तो A is the correct answer for question number 99। Question number 100, which is the largest country? Area wise आपको बताना है, तो एरिया वाइज सबसे बड़ी कंट्री कौन सी है? Russia. D is the correct answer. So student these are your 100 questions की आंसर की मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और बच्चों चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पर आपके सब एग्जाम की तैयारी कराई जाती है। आपको आज के आज ही सारे सेक्शंस की आंसर की प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो I hope आपके 51 टू 100 आपने चेक कर लिया होगा, 50 क्वेश्चंस आपके जीके के आए थे, और अपना कमेंट, कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर भी हमें बताएं कि 50 में से आपके कितने करेक्ट क्वेश्चन आए हैं, कितना यूट्यूब से आपको यहाँ पर फायदा मिला है। So student thanks for watching. Video को लाइक जरूर करें, कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर, स्कोर जरूर हमारे साथ शेयर करें, क्योंकि कट ऑफ की वीडियो भी हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगी। So student thank you, bye bye.